सीएनजी में आई सबसे ज़्यादा बिकने वाली टाटा पंच ALTROZ CNG भी हुई पेश। AutoExpo 2023 में TataMotors ने कई कारें पेश की हैं। इसी क्रम में कंपनी ने पंच और ALTROZ के फैक्ट्री फिटेड CNG वर्जन को पेश कर दिए है। अभी तक मारुति के पास सीएनजी कारों का सबसे बड़ा पोर्टफोलियो थे। टाटा के इन कारों के आने से अब मारुति सुजुकी को टक्कर मिल सकती है। हालाँकि कंपनी ने अभी Tata ALTROZ CNG, Tata ALTROZ CNG और पंच CNG, पंच CNG की कीमत नहीं बताई है। कहा जा रहा है कि ये दोनों ही मॉडल इस साल बाजार में बिक्री के लिए उपलब्ध हो जाएँगे और इसी साल इनकी बिक्री भी शुरू हो जाएगी। तो चलिए इन मॉडल्स के बारे में जानते हैं। टाटा पंच CNG में हो सकता है 30 किलोमीटर प्रति किलोग्राम माइलेज। टाटा पंच को एसयूवी सेगमेंट में सबसे किफ़ायती कार के रूप में जाना जाता है, जिससे पंच CNG भी अपने सेगमेंट सस्ती कॉम्पैक्ट एसयूवी के रूप में जगह बना सकती है। इसमें एक दशमलव दो लीटर तीन सिलेंडर रेवोट्रॉन इंजन मिलेगा। वहीं पावर और टॉर्क में मामूली गिरावट देखने को मिल सकती है। कहा जा रहा है कि इसका माइलेज करीब 30 किलोमीटर प्रति किलोग्राम हो सकता है। फीचर की बात करें तो इस मॉडल में dual airbag, brake sway control, ABS के साथ ही बीडी और सेंट्रल लॉकिंग जैसे फीचर्स मिल सकते हैं। कंपनी की तरफ से इस बारे में कोई जानकारी नहीं दी गई है। Tata ALTROZ CNG ALTROZ CNG में एक दो एल टर्बोचार्ज्ड पेट्रोल इंजन है। CNG की वजह से पावर और टॉर्क में नामात्र की गिरावट देखने को मिल सकती है। यह इंजन पाँच स्पीड मैनुअल गियरबॉक्स से लैस होगा। कार के डिजाइन से लेकर केबिन तक में कोई बदलाव नहीं किया जाएगा। इस कार का मुकाबला बलेनो CNG से होगा, जो कि इस समय काफ़ी किफ़ायती कार के रूप में अपनी जगह बना चुकी है। पेट्रोल वर्जन की तुलना में CNG वर्जन की कीमत लगभग साठ हज़ार रुपये से सत्तर हज़ार रुपये ज़्यादा हो सकती है। ऐसे ही और जानकारी पाने के लिए हमारे YouTube चैनल टॉप अप को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकॉन को दबाएं।